नमस्कार दोस्तों, आइए एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। लेकिन उससे पहले एक डिस्क्लेमर है, आप सभी जानते हैं डिस्क्लेमर क्या है कि वीडियो खाली लर्निंग पर्पस के लिए है, मेरी तरफ से कोई बाय सेल कॉल रिकमेंडेशन नहीं है। कुछ भी खरीदने बेचने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की मदद ले लीजिएगा। आपको होने वाले प्रॉफिट लॉस के लिए मैं मेरा चैनल किसी भी तरह से जिम्मेवार नहीं है। दोस्तों, मार्केट ने जो आज मूव दिया एग्जैक्ट वैसे ही दिया जैसे कल हमने डिस्कस किया था। मेरे वह दोस्त जो आज फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं, आप मेरा कल का वीडियो देख लीजिए, कल का वीडियो जानने के लिए परसों का वीडियो देख लीजिए और ये जान देख लीजिए कि कैसे मैंने एनालिसिस में बोला था कि ऐसा होगा और वैसा हुआ। और दूसरी बात, यही चीज़ मैं लाइव मार्केट में आज थोड़ा सा ज़्यादा एक्टिव था तो मैं अपडेट करता जा रहा था और मार्केट ने वैसे ही जो है कामकाज किया। कैसे, एक बार आप स्क्रीन पे देखिए। दस बज के पचपन मिनट पे मेरे को जो नज़र में आया, मैंने कहा कि nifty ज़्यादा वीक है as compare to bank Nifty. Bank Nifty ऊपर जाने की कोशिश कर रही थी लेकिन nifty नहीं। उसके बाद nifty के लिए डाटा ज़्यादा वीक था। पंद्रह हज़ार छः पे सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर गई, पंद्रह हज़ार एक सौ से ऊपर गई, फिर ये दोबारा नीचे आई पंद्रह हज़ार के नीचे। लेकिन जब ये पहले इंस्टेंस में ऊपर गई तो वहां लगा कि मार्केट जो है यहां से ऊपर जा सकती है एक्सपायरी मूव दे, देखते हुए, क्योंकि 15,100 के कॉल राइटर जो थे वो ट्रैप हो चुके थे। लेकिन वो कामयाब रहे मार्केट को दोबारा से नीचे लाने में और 15,000 के नीचे भी मार्केट गई, लेकिन फिर वह बचाने में कामयाब रहे और मार्केट को फिर खींच के ऊपर ले आए और अच्छी खासी क्लोजिंग दी। वहीं 36,000 की के ऊपर भी मैंने banknifty में सेम लिखा, क्योंकि मार्केट 36,000 को जो है बार बार ऊपर जाने की कोशिश कर रही थी, तो मैंने लिखा कि 36,000 के ऊपर निकलेगी तो 36,500 के ऊपर जा सकती है एज ए एक्सपायरी व्यू, जो मैंने लिखा था कि प्योरली एंड एक्सपायरी व्यू। लेकिन एक चीज़ और लिखी थी कि 36,000 की कॉल्स पे नज़र रखना, क्योंकि वहां अनवाइंडिंग नहीं हो रही थी। तो यह भी लिखा कि दोबारा से banknifty गिर सकती है अगर अनवाइंडिंग नहीं हुई। अनवाइंडिंग नहीं हुई, banknifty अच्छी खासी नीचे गई और 15,100 की कॉल्स पे भी अनवाइंडिंग चाहिए थी, वो भी नहीं हुई, मार्केट अच्छी खासी नीचे गई। आप देख सकते हैं। उसके बाद banknifty जो है वो 500 पॉइंट और nifty तकरीबन सवा सौ पॉइंट ऊपर से नीचे आई। फिर मैंने दो बज के बावन मिनट पे लिखा पैंतीस हज़ार पाँच सौ पे banknifty पे सपोर्ट है और मजाक भी किया कि सभी शांत बैठे थे। सुबह से मैं कमेंट्री कर रहा था लेकिन एक भी व्यू जो है पार्टिसिपेंट की तरफ से नहीं आ रहा था, तो मैंने सोचा शायद मैं ही पागल हो गया हूँ जो लिखता जा रहा हूँ। और आपने देखा उसके बाद जो है nifty भी ऊपर आ गई, banknifty भी ऊपर आ गई, नीचे से सपोर्ट लेके। अब इस सारी चीज़ के बीच में यार डाटा कैसे बना, रिटेलर हमारे आ, मैं ये बोलूँगा कि बुलिश व्यू लेके गए हैं, एफ आई आई भी बुलिश या मैं मिक्स व्यू बोलूँगा, और प्रास जो है हमारे बीरिश ही लेके गए हैं, कुछ प्रास बुलिश लेके गए हैं क्योंकि पुट राइट किया और कुछ जो है कॉल राइट करके गए हैं, लेकिन इन टोटलिटी देखें तो ये दोनों तरफ के मूव कॉल एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और डी आई आई दिए तो बीरिश ही लेके गए हैं, वैसे क्वांटिटी इनकी कोई ज़्यादा नहीं है। चलते हैं दोस्तों सीधा नेट डाटा के ऊपर, देखते हैं कि कल मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है। नेट डाटा को देखते हुए रिटेलर थोड़े से इन्होंने इंडेक्स फ्यूचर आज निकाले हैं, अब इनके पास 2723 कंट्रैक्ट हैं। डी I I number में कोई खास मेजर चेंज नहीं है। एफ आई आई ने इंडेक्स फ्यूचर थोड़े से बढ़ाए हैं, अब इनके पास 37,379 कंट्रैक्ट है और प्रास 842 कंट्रैक्ट है इनके पास। वहीं कॉल में देखिए retailer full bullish 66,915 contract है इनके पास। D I I 267 contract number में चेंज नहीं है। एफ आई आई ने जरूर नंबर बढ़ाया है कॉल्स में, इनके पास 65,864 कंट्रैक्ट हैं और प्रास अच्छी खासी राइटिंग ये करके गए हैं 1,33,046 कंट्रैक्ट, काफ़ी बड़ी नंबर है। और पुट में देखिए रिटेलर 33,165 कंट्रैक्ट हैं, डी I I number में चेंज नहीं है। F I I 96,460 contract है, इन्होंने नंबर यहाँ भी थोड़ा सा बढ़ाया है। और प्रास 71,948 कंट्रैक्ट। तो प्रास ने दोनों तरफ की गेम खेली है, तेजी की भी मंदी की भी, पुट भी राइट की हुई है और कॉल भी राइट की है, लेकिन कॉल की क्वांटिटी ज़्यादा है। और इंडेक्स फ्यूचर स्टॉक फ्यूचर में किसी भी पार्टिसिपेंट की तरफ से कोई मेजर चेंज नहीं है। दोस्तों ऑप्शन चेन एनालिसिस करने से पहले मैं आपका ध्यान लेके जाना चाहूँगा। अपस्टॉक की तरफ से एक मेल आई है, श्रीनी विश्व विश्व विश्वनाथ, ये चीफ टेक्निकल अफसर और को फाउंडर हैं। इन्होंने माफ़ी मांगी है, आप देख सकते हैं वी आर एक्सट्रीमली सॉरी. ये दूसरी माफ़ी है इनकी, क्योंकि लग रहा है कि इनको भी लग रहा है कि इनका जनाधार खिसक ना जाए। लेकिन मेरे एक दोस्त बोल भी रहे थे कि सर जैसा अपस्टॉक के साथ हुआ है ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है, तो ये बात तो समझनी पड़ेगी। आप ये देख सकते हैं कंप्लीट। अब एक बार आप ध्यान दीजिए अभी यूएस मार्केट कैसे कामकाज कर रही है। यूएस मार्केट नरमी और गर्मी दोनों दिखा रही हैं, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर। मैं काफ़ी देर से देख रहा हूँ, बस ये यहीं लगा हुआ है। वहीं आप देखिए नीचे से जो है यूरोपियन मार्केट भी ऊपर आ रही हैं, मतलब कोई इतनी तेज़ी नहीं है। तो अब कल हमारी मार्केट कैसे कामकाज कर सकती है देखना ये है। वहीं F I I D I I ने आज क्या एक्टिविटी की है। एफ आई आई ने 1786 करोड़, 1786 करोड़, ये देखिए ये माल खरीदा है और डी I I ने सामने से 2075 करोड़ का माल बेचा है। तो बाकी का दो ढाई सौ करोड़ का माल हमारे रिटेलर ने भी बाय किया है। मतलब retailer D I I continue selling कर रहे हैं, हर जगह से सेलिंग करके बैठे हुए हैं। पता नहीं ये कब बाइंग में आएंगे, जिस दिन 200 पॉइंट गिरती है तो उस दिन ये बाइंग में आ जाते हैं। वहीं अब ऑप्शन चेन क्या बताती है कल के लिए, एक्सपायरी है। तो दोस्तों 15,106 की क्लोजिंग है, तो रिटेलर हमारे लेके गए हैं कॉल, मतलब ये सारी कॉल्स जो हैं, ये सारी, ये मैंने कल भी आपको दिखाया था, ये सारी हमारी जो है प्रॉस बेच के गया है। तो 15,100 की पुट पे 21,623 का ओपन इंटरेस्ट है और कॉल पे 37,000 का ओपन इंटरेस्ट है। मतलब अगर आप देखिए डाटा को तो 15,100 के ऊपर ही रेजिस्टेंस है, और उसके बाद 15,200 पे 44,000, 250, 300, हर जगह ये अच्छा ओपन इंटरेस्ट है। तो कल जो रेंज रहनी चाहिए, मुझे डाटा को देख के अभी समझ में आ रही है, 15,000 से लेके 15,200, 250 कुछ सेम रेंज रहनी चाहिए जो आज की थी। कल मेरा वीडियो जिन दोस्तों ने देखा होगा, मैंने बोला था गैप अप होगी तो नीचे आएगी, एग्जैक्ट वही हुआ, मार्केट खुली तो ऊपर, उसके बाद नीचे ही आ गई। अब कल क्या हो सकता है, कल भी सेम तरीके से मार्केट कामकाज कर सकती है, क्योंकि एक चीज़ समझ के चलिए, एफ आई आई ने कॉल काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में बेची है, तो गैप अप होगी तो वो कोशिश करेगा नीचे लाने की, और उसके पास प्रोविजन भी है क्योंकि उसके वो इंडेक्स अभी बेच सकता है। और गैप अप ऐसा लग रहा है जिस तूफानी स्पीड से आज मार्केट ऊपर आई है, तो वो गैप अप भी बता रही है कि शायद गैप अप हो सकती है। तो आप ये देखिए जो कल की रेंज रह सकती है वो 15,000 से लेके 15,200, 250 कुछ ऐसी रह सकती है। अगर गैप अप होगी और एफ आई आई भी लॉन्ग है, इस चीज़ को भी आप भूलना मत, उसके पास इंडेक्स फ्यूचर भी अच्छे हैं और इंडेक्स कॉल भी अच्छी हैं, मतलब जो कॉल सारी बेची है वो एफ आई आई और रिटेलर के पास है। तो अगर गैप अप होती है तो ऐसा हो, भी हो सकता है कि रिटेल ये जो प्रॉस है हमारे ट्रैप होते हुए नजर आए, लेकिन स्मार्ट मनी है तो ये पूरी कोशिश करेंगे, एक दिन का मूव इन्होंने बचाना है, मार्केट को नीचे लाना है, तो एक बार ये ऊपर अगर ओपन होती भी है तो ये कहीं ना कहीं मैनिपुलेशन करेंगे आप, क्योंकि इनके पास पुट भी है, कॉल भी है।
तो जो कल जो मूव रह सकता है, अगर गैप अप होती है तो एक बार के लिए नीचे आएगी ताकि अपनी कॉल्स कवर कर सकें, नीचे गैप डाउन होती है तो इसको ये और डाउन डाउन ले जाने की कोशिश करेंगे ताकि इनको कॉल्स में मुनाफा हो। तो आपको लाइव मार्केट में नज़र रखनी पड़ेगी कि डाटा कैसे फॉर्म होता है, अकॉर्डिंगली आप अपनी पोजीशन लेके चल सकते हो। वैसे आज भी आपने देखा मार्केट नीचे से काफ़ी ऊपर आई, लेकिन कॉल्स के रेट नहीं बढ़े। क्यों नहीं बढ़े? क्योंकि सारी कॉल्स जो है हमारी प्रॉस ने बेची हुई थी। अब चलते हैं सीधा banknifty पे, देखने की कोशिश करते हैं banknifty क्या है। banknifty ने मूव तो बड़ा अच्छा दिया, पैंतीस नौ सौ के लेवल पर जो है स्पॉट की क्लोजिंग हुई, लेकिन जाते जाते ये सौ पॉइंट नीचे हो गया, ये थोड़ी सी दिक्कत कर गई। अब चलते हैं सीधा पैंतीस छत्तीस हज़ार के लेवल पे कि यहाँ पे क्या एक्शन बन सकता है। तो आप देखिए पैंतीस पाँच सौ जो है छब्बीस हज़ार कंट्रैक्ट है यहाँ पे, इवन पैंतीस छः सौ पुट में आप देखोगे आपको इनफैक्ट अनवाइंडिंग नज़र आएगी, मतलब पुट में मुनाफा बांधा गया है जो भी पुट होल्ड कर रहे थे। वहीं कॉल्स में छत्तीस हज़ार पे ही आप देखो कि पहला तो पड़ाव यही है, यहीं पे रेजिस्टेंस है, और ये सारी कॉल्स ये जो आप देख रहे हो ये पैंतीस पाँच सौ से लेके ये जितनी कॉल्स हैं, ऐसा लग रहा है ये सारी कॉल्स जो है हमारे प्रास बेच के गए हैं, क्योंकि कॉल राइटिंग उनकी तरफ से हुई है। तो ये लग रहा है कि ये तो सारी जीरो होंगी ही होंगी। ये देखिए ना आप खुद भी देख सकते हैं, इकतीस की क्लोजिंग हुई है, नाइन्टी सिक्स इधर से कम, छत्तीस की एक सौ चौदह इधर से कम, इक्यावन एक सौ पच्चीस इधर से कम, एक सौ चौदह एक सौ छियासठ इधर से कम, एक सौ, हर लेवल पे आप देखो कि सिर्फ माइनस ही माइनस नज़र आया है यहाँ पे। और इवन पुट में भी आपको माइनस ही नज़र आएगा, मतलब किसी भी तरफ से रिटेलर को प्रॉफिट नहीं लेने दिया जाएगा। और अब यहाँ पे बड़ा इंटरेस्टिंग है, एक्सपायरी जो है वो मुझे जो लग रहा है वो कहीं देखना पड़ेगा मार्केट कैसे ओपन होती है। अगर तो यहाँ पे गैप अप होती है तो एक्सपायरी कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी। प्रीमियम आज भी काफ़ी कम हो गया है, एक बार के लिए लाइव मार्केट में देखना पड़ेगा। मुझे लग रहा है कहीं thirty five thousand five hundred इस स्ट्राइक से एक्सपायरी जो है कंट्रोल करने की कोशिश की जा सकती है। वहीं आपको देखना है कि अगर गैप डाउन होती है, अच्छी खासी गैप डाउन होती है, और ये छत्तीस हज़ार की कॉल कहीं छत्तीस हज़ार या पैंतीस हज़ार आठ सौ की कॉल या पैंतीस हज़ार पाँच सौ कुछ ही इस लेवल में गेम होगी। ये एक बार लाइव मार्केट में देखना पड़ेगा क्योंकि अभी श्योरिटी नहीं हो रही। गैप डाउन होगी तो एक बार के लिए ऊपर आनी चाहिए, गैप अप होगी तो ये तेजी से नीचे की तरफ आनी चाहिए, क्योंकि ये सारी कॉल्स जो है ये कोशिश करेगा प्रॉस जीरो करने की। पैंतीस हज़ार पाँच सौ तक की उसने राइटिंग करके रखी है।
इवन छत्तीस हज़ार पे भी। तो कल की जो रेंज है सेम वही पैंतीस हज़ार पाँच सौ से लेके छत्तीस हज़ार दो सौ तीन सौ, इवन दो सौ भी बड़ा मुश्किल लग रहा है, जो आज की है वही रेंज रहनी चाहिए। तो लाइव मार्केट पे आपको डाटा पे नज़र रखनी होगी कि डाटा कैसे फॉर्म होता है, अकॉर्डिंगली आप अपना ट्रेड लेके चल सकते हो। जो एक्सपायरी कंट्रोल की जाएगी, या वो स्ट्राइक होगी ये, या वो स्ट्राइक होगी ये, ये दो स्ट्राइक हैं जो मेरे रडार पे हैं जिससे एक्सपायरी कंट्रोल करने की कोशिश की जाएगी। अगर मुझे कुछ स्पेशल एक्शन नज़र में आया तो मैं लाइव मार्केट में अपडेट करने की कोशिश जरूर करूंगा। इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो यहीं ख़त्म करने की इजाज़त चाहता हूं। मेरे वह दोस्त जो मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, ANGEL BROKING, फाइव PAISA, UPSTOX, किसी के साथ भी आप अकाउंट अपना ओपन कर लीजिए। अकाउंट ओपन करने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक को क्लिक करना मत भूलना। अकाउंट ओपन करके अपनी डिटेल मेरे साथ जरूर शेयर कर लेना, ताकि मैं आपका एक एक्सक्लूसिव ग्रुप बना के उसमें आपको जो है शामिल कर सकूं। वैसे एक्सक्लूसिव ग्रुप मेरा पहले भी चल रहा है। इसी के साथ उम्मीद करता हूं कि कल आपकी expiry super duper bumper expiry जाए। नमस्कार, जय हिंद।